हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम वुड मॉडल वर्ब का पूरा प्रयोग सीखने वाले हैं। किस किस कंडीशन में हम वुड का प्रयोग करते हैं और साथ ही साथ सेंटेंसेस की फॉर्मेशन क्या होती है और यूज़ करते वक्त मूड कैसा होता है, ये सब हम आज की वीडियो में सीखेंगे। वीडियो में वुड के बहुत सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं, सेंटेंस में इसको कैसे यूज़ करना है पूरे अच्छे से समझाया गया है और वुड के प्रयोग को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि अंत तक वुड के नियर अबाउट 50 सेंटेंसेस आप सीख जाएंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे आने वाली हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि वुड का प्रयोग हम किन किन कंडीशंस में करते हैं। तो हमारे पास चार कंडीशंस हैं जहां पर हम वुड का प्रयोग करते हैं। First one is to indicate a request. To indicate a request, एक विनती को दर्शाने के लिए। जब आप किसी से कोई विनती करते हैं, कुछ कहते हैं कि आप कृपया करके मेरे लिए ये काम कर दीजिए, तब हम वुड का प्रयोग करते हैं। हमने जो हमारी लास्ट वीडियो थी उसमें हमने कुड और कैन का भी प्रयोग ऐसे ही सीखा था कि वो भी रिक्वेस्ट को बताने के लिए यूज़ होता है, लेकिन वुड का प्रयोग बहुत ही प्रोफेशनल और बहुत ही ज़्यादा पोलाइट होता है। So would is used to indicate a very polite request. Example आगे मैंने दिए हैं काफ़ी सारे। Next is to express a wish और डिज़ायर। जब आप कोई अपनी विश बताते हैं या अपनी कोई इच्छा बताते हैं, इच्छा किस सेंटेंस में कि लाइक मेरे पास दो ऑप्शन है लेकिन दो ऑप्शंस में से मैं एक को चुनना चाहती हूँ, एक मेरी डिज़ायर है, तो तब हम वुड का प्रयोग करते हैं। So to express a wish और desire we use would as a modal verb. Next is as a past tense of will in indirect speech. Direct और इनडायरेक्ट स्पीच सभी ने पढ़ी हुई होती है, तो उसमें जब पास्ट टेंस का प्रयोग होता है विल की जगह हम वुड का प्रयोग करते हैं। मतलब जब डायरेक्ट सेंटेंस से हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज कर रहे होते हैं और सेंटेंस की रिपोर्टिव वर्ब वो सिंपल पास्ट टेंस में होती है, तो रिपोर्टिव स्पीच में विल की जगह वुड का प्रयोग होता है। Like she said that she would play guitar. Next is as a substitute of used to. As everyone knows that used to का प्रयोग पास्ट की किसी हैबिचुअल एक्शन के लिए हम करते हैं, तो वहां पर हम वुड का प्रयोग as a substitute to used to कर सकते हैं। मतलब यूज्ड टू की जगह हम वहां पर वुड का प्रयोग अगर करते हैं तो पास्ट टेंस की हमारी हैबिचुअल एक्शन को हम इंडिकेट कर सकते हैं।
यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। ये रिक्वेस्ट के एग्जाम्पल हैं। Would you please close the door, क्या तुम प्लीज डोर्स को बंद कर दोगे? Would you please get me a pen, क्या तुम प्लीज मुझे एक पेन ला दोगे? Would you please help me, क्या तुम कृपया करके मेरी सहायता करोगे? Would you play with me, क्या तुम कृपया करके मेरे साथ खेलोगे? Would you please drop me at my place, क्या तुम प्लीज मेरे को मेरी जगह पर छोड़ दोगे? Would you please drop me at my place. Would you teach me, क्या तुम मुझे पढ़ाओगे? Will you teach me is little bit rude, लेकिन would you teach me is very polite. Next is to tell the desire, मतलब दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन में से आप एक अपनी चॉइस बता रहे हैं, एक अपना विश बता रहे हैं, वहां पर हम वुड का प्रयोग करते हैं। Like I would
Rather starve than beg. मैं भूखा रहना पसंद करूंगा बजाय इसके कि मुझे भीख मांगनी पड़े। I would rather quit than cheat. मैं किसी को धोखा देने से बेटर समझूंगा कि मैं क्विट कर दूं, छोड़ दूं। I would rather play than eat. मैं खाने की बजाय खेलना पसंद करूंगा। I would rather starve than cheat. मैं किसी को धोखा देने की बजाय भूखा रहना पसंद करूंगा। I would rather die than cheat. मैं धोखा देने की बजाय मरना पसंद करूंगा। यहाँ पर आप I would की जगह केवल I would like to do this आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यूज है would is used as the past tense of will in indirect speech. Like he told me that he would look into the matter. उसने मुझे बताया कि वो इस मैटर में देखेगा। He told me reported verb है, ये पास्ट टेंस में है, इसलिए जो रिपोर्टेड स्पीच है वो भी सिंपल पास्ट टेंस में ही जाएगी, टोटल पास्ट में जाएगी। यहाँ पर he will था, वो इनडायरेक्ट स्पीच में he would हो जाएगा। He said that he would play match. उसने कहा कि वो मैच खेलेगा। उसने कहा था कि वो मैच खेलेगा। हिंदी में खेलेगा ऐसा पता चल रहा है कि ये फ्यूचर टेंस में है, लेकिन इस स्पीच को पास्ट टेंस में कहा गया है, इसलिए विल की जगह यहाँ पर वुड का प्रयोग होगा। You told me that you would not tease me. तुमने मुझे कहा था कि तुम मुझे नहीं चिढ़ाओगे। Satish told me that he would try to ruin him. Satish ने मुझे बताया कि वो उसका नाश करने की कोशिश करेगा। She said that she would curse Satish. उसने कहा कि वो सतीश को शाप देगी।
They said that they would go for morning walk. उन्होंने कहा कि वो मॉर्निंग वॉक के लिए जाएंगे। अब नेक्स्ट जो वुड का यूज है वो है जब आप वुड का प्रयोग पास्ट टेंस में की गई रेगुलर एक्टिविटीज के लिए बताते हैं, मतलब as the substitute of use to, कि मैं पुराने दिनों में ऐसा किया करता था। Those days I would play cricket. उन दिनों मैं क्रिकेट खेला करता था। In those days I would go for a long walk. उन दिनों मैं लंबी वॉक के लिए जाया करता था। That year I would play basketball. उस साल मैं बास्केटबॉल खेला करता था। In my school days I would play cricket. मैं अपने स्कूल के दिनों में क्रिकेट खेला करता था। In my school days I would play cricket. तो इस वीडियो में हमने समझा कि वुड का प्रयोग कैसे करते हैं और कहाँ करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ-साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। बाकी वीडियोस के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन।